ਜੀ ਔਲਖ, ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਕਰਨਾਲ BKU Chadhuni, ਉਹ ਆਪਣੇ ਵਿਚਾਰ ਰੱਖਣਗੇ ਜੀ। ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਗਿਆਨੀ ਤੇਜਪਾਲ ਸਿੰਘ ਜੀ ਜੋ ਕਰਨਾਲ ਤੋਂ ਨੇ, ਉਹ ਵੀ ਆਪਣੇ ਵਿਚਾਰ ਰੱਖਣਗੇ। ਹੁਣ ਸਰਦਾਰ ਜਗਦੀਸ਼ ਸਿੰਘ ਜੀ ਔਲਖ, ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਕਰਨਾਲ BKU Chadhuni.
Waheguru ji ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਰਾਮ ਰਾਮ, ਨਮਸਕਾਰ। ਮੈਂ ਵੈਸੇ ਹਿੰਦੀ 'ਚ ਹੀ ਬੋਲਾਂਗਾ ਕਿਉਂਕਿ ਹਰਿਆਣੇ ਤੋਂ ਬਿਲੋਂਗ ਕਰਦੇ ਆ, ਸਾਡੇ ਮੀਡੀਆ ਸਾਥੀ ਵੀ ਨੇ, ਤੇ ਜੋ ਵੀ ਇਸ- ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ ਮੇਰੇ ਜਿਹੜੇ ਹਰਿਆਣੇ ਦੇ ਵੀਰ ਨੇ ਸਾਰਿਆਂ ਤੱਕ ਚੰਗੀ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਪਹੁੰਚ ਸਕੇ। साथियों, आज कम से कम काफ़ी दिनों बाद स्टेज पर बोलने आया हूँ, कोई दो महीने के करीब हो गए। और जैसा कि आंदोलन पहले से ज़्यादा सभी में जोश है, कुछ ये गेहूं के सीजन की वजह से सारे अपना काम निपटाने के लिए हरियाणा वाले हरियाणा में, किसान साथी पंजाब में गए हुए हैं और अब हरियाणा का सीजन तो बिल्कुल निपटने पे आ गया है। तो एक बात, कल एक अखबार दैनिक जागरण में खबर छपी भाई हरियाणा सरकार की ओर से, भाई एक हफ्ते के बाद सिंघु बॉर्डर, टिकरी बॉर्डर पर ऑपरेशन क्लीन स्वीप किया जाएगा। मैं जिला करनाल से भारतीय KisanUnion Chaduni की ओर से करनाल जिला देखता हूं और मैं बताना चाहूंगा जो हमारा मुख्यमंत्री है मनोहर लाल खट्टर, वो करनाल से ही एमएलए है, मेरे शहर से ही एमएलए है और उससे हमारा काफी गहरा प्यार है। दस जनवरी को इसी साल हमारे मुख्यमंत्री ने हमारे जिले में किसान पंचायत रखी। एक गांव कैमला पड़ता है, हमने उसका विरोध किया, प्रशासन को भी जाके समझाया, भाई मुख्यमंत्री को कहो हम किसान पंचायत नहीं होने देंगे और ना ही यहां पर आने की जरूरत है। तो मुख्यमंत्री के विचार थे भाई मैंने तो आना आना है हेलीकॉप्टर से, चाहे मेरे को नीचे एक बार हाथ लगा के भागना पड़े। तो उसके बाद आप सभी को भी पता होगा दस जनवरी को हमने उसका हेलीकॉप्टर करनाल में उतरने नहीं दिया था, ऊपर से ऊपर लेके भाग गया था जब हम वहां पर पहुंचे थे। उसके बाद जो पूरे देश ने देखा, पूरे संसार ने देखा, मेरे को अपने पूरे करनाल जिले पे गर्व है। हमने दस जनवरी को मुख्यमंत्री को तीस हजार से ऊपर मेरे किसान साथी इकट्ठे हुए थे और हमें छह किलोमीटर पहले बैरिकेड लगा के रोक दिया था और खेतों में से हम सीधे पहुंच गए थे जहां पर इसका प्रोग्राम था और सारी स्टेज तोड़ दी थी। और वहां से मुख्यमंत्री का हेलीकॉप्टर आया जरूर था, नीचे उतारने की हिम्मत नहीं हुई। जब देखा नीचे काले झंडे लेके चारों तरफ कम से कम तीस हजार किसान थे।
अब उसके बाद बात आती है, मुख्यमंत्री का ये जिला है, सीएम सिटी कहते हैं करनाल को, हमारे करनाल से एमएलए है। फिर 28 जनवरी को आप भी सारे पंजाब वाले जाते हो तो टोल टैक्स है हमारा करनाल से पहले, जब इधर से जाएंगे तो करनाल से पहले आता है बसताड़ा टोल टैक्स। 28 जनवरी को मुख्यमंत्री के आदेश पर रात को गृह मंत्रालय से इन्होंने पैरामिलिट्री फोर्स मिला के हमारे टोल टैक्स पर पैरामिलिट्री फोर्स लगा दी और हमारे लंगर भी उठवा दिए और बोला सुबह आके डीसी और एसपी करनाल बोलते हैं मीडिया के आगे, हम यहां पर कभी भी धरना और लंगर नहीं लगने देंगे। करनाल जिले की बात कर रहा हूं, 28 जनवरी को, 29 को सुबह पता लगा 15,000 किसान इकट्ठे हुए। आज वही जगह पर हमने वहां पर धरना भी लगाया और रातों रात अपनी फोर्स लेके भाग गया मुख्यमंत्री। तो ये बातें मैं इसलिए बताना चाहता हूं, हरियाणा की सरकार हरियाणा में नहीं है, कुछ नहीं है इसका हरियाणा में। मैं उसके जिले से बिलोंग करता हूं, हमारे जिले में मुख्यमंत्री कहीं पैर भी रख के दिखा दे, क्लीन स्वीप तो बड़ी दूर की बात है। मेरे करनाल जिले के 2 टोल टैक्सों पे धरने चल रहे हैं, चाहे हमारे बंदे वहां 200 बैठे हैं चाहे 500 बैठे हैं। मुख्यमंत्री सिंघु टिकरी बॉर्डर की तरफ तो बाद में देखना, पहले मेरे उन धरनों की तरफ ही देख के दिखा दो, तेरे को बता देंगे क्या होता है क्लीन स्वीप। तेरे को 2 बार करनाल से भगाया है और यदि तूने इधर ये देख भी नहीं सकता। ये सिर्फ इस सरकार की गिद्दड़ भभकियां हैं। हरियाणा बहुत मजबूत स्टेट है और बड़ा लड़ाकू स्टेट है और कभी भी किसी बात से दबने वाला नहीं। और ना ही मैं आपको यहां पर आश्वासन देता हूं, यहां पर सिंघु बॉर्डर की स्टेज से आप किसी तरीके की ये सिर्फ इनकी गिद्दड़ भभकियां हैं, भाई इनका जोश ढीला हो जाएगा। हम ना इन बातों से डरते। मुख्यमंत्री हरियाणा सरकार को खुला चैलेंज है, हमारे जितने टोलों पे धरने हैं, मेरे एक भी टोल का धरना उठवा के दिखा दो, तुम्हें पता लग जाएगा कैसे उठवाते हैं। हम पूरा हरियाणा रातों रात जाम कर देंगे। तो साथियों, एक तो ये बात करनी थी, दैनिक जागरण अखबार, ये बीजेपी के एक एक्स एमपी सांसद का अखबार है जो जानबूझ के इस आंदोलन के प्रति गलत खबरें छापता है। वो खबर आई, काफी मीडिया में चर्चित हुई, हमारे प्रधान गुरनाम सिंह चढूनी ने उनका रात को जवाब भी दे दिया। तो बस मैं यही आपको कहना था, जो अपना ये मोर्चा है, फसल कटाई की वजह से सारे नौजवान साथी भी वापस गए हुए हैं। अब हरियाणा का सीजन पंजाब से 15 दिन पहले निपट जाता है, क्योंकि पंजाब की कटाई थोड़ी लेट चालू होती है, हरियाणा की गेहूं की कटाई पूरी होगी, बस 2-4 दिन का काम बचा है और उसके बाद पूरा हरियाणा भी सिंघु बॉर्डर होगा, टिकरी बॉर्डर होगा। जितने साथी खेतों में काम करने के लिए गए थे सभी वापस आ जाएंगे और उसके बाद पंजाब के साथी भी। और किसी को चिंता करने की जरूरत नहीं है, हमारा आंदोलन पहले से ज्यादा मजबूत है, देश के कोने-कोने तक फैल चुका है। पहले आंदोलन हरियाणा पंजाब से चालू हुआ था, अब पूरे देश का 130 करोड़ लोगों का आंदोलन बन चुका है। तो इस वजह से आप सभी को आज यहाँ पर आए हैं तो यही कहना था, हम हरियाणा से हैं, हरियाणा की ओर से आश्वासन देते हैं, हरियाणा ने जैसे अपनी ड्यूटी पहले निभाई है वैसे ही आगे निभाएगा। हरियाणा में तो कल भी जो बीजेपी का प्रदेश अध्यक्ष है ओम प्रकाश धनखड़, वो कुरुक्षेत्र में आया हुआ था, मैं खुद मौके पे था। हमें आधा घंटा पहले पता लगा भी बीजेपी का प्रदेश अध्यक्ष कुरुक्षेत्र में एक बिल्डिंग में आया हुआ है कोई प्रोग्राम करने। हमने जाके बिल्डिंग घेर ली और गेट पे जाके कब्जा कर लिया, उसकी गड्डी भी अंदर रोक दी और उसको भी अंदर रोक दिया। आधा घंटा टॉयलेट में बैठा रहा डरता हुआ भाई बाहर किसान खड़े हैं। सिर्फ 70-80 किसान थे। एसपी मौके पे बोला भाई इसको मैंने निकालना है बिल्डिंग से, इसको आराम से निकलने दो। हम बोले भी हम निकलने नहीं देंगे, तूने गोली मारनी है गोली मार, लाठी चार्ज करना लाठी चार्ज कर। फिर उन्होंने भारी फोर्स बुलाकर सारे बंदों को धक्के से पकड़ पकड़ के उठा उठा के बसों में लादा, फिर उसकी गाड़ी लेके निकला वो। तो हरियाणा की हालात तो ये है, इनका कोई भी एमएलए मंत्री की हिम्मत नहीं है हरियाणा में आके कहीं प्रोग्राम कर दे। बस प्रोग्राम ये तब कर जाते हैं, गुप्त प्रोग्राम रखते हैं, कई बार हमें सूचना नहीं मिल पाती, कई बार सूचना नहीं मिल पाती, बिल्कुल मीडिया से को भी नहीं खबर करते भाई हमारा प्रोग्राम है, क्योंकि मीडिया किसानों को खबर दे देगा और उसके बाद किसान वहां प्रोग्राम नहीं होने देंगे। तो ऐसे ही सारी जगह पर बीजेपी का, जेजेपी का जो सरकार है मौके पे हरियाणा का, ऐसे ही पूरा विरोध करो। हरियाणा की जनता का भी धन्यवाद करते हैं जिसने इतने बड़ी लड़ाई में, इस ऐतिहासिक लड़ाई में अपना बहुत बड़ा हिस्सा दिया है। और आगे भी पंजाब को जैसे शुरू से ही बड़े भाई का दर्जा दिया गया, बड़े भाई के साथ छोटा भाई हर समय कंधा से कंधा मिलाकर साथ खड़ा है और इस लड़ाई को मजबूती के साथ जीत कर ही वापिस जाएंगे। उससे कम ना कोई मंजूर है, ना उससे कम हम लेंगे, हम पूरे अपने हक लेकर ही वापिस जाएंगे। यही आप सारों से अपील करनी थी। वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह।
ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਹੈ ਜੀ ਸਾਡੇ ਬਹੁਤ।